हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि Pashuon mein Dard sujan Bhukhar के अच्छे इंजेक्शन, जो कि पशुओं में किस तरह के रोगों के अंदर किस तरह की जो बीमारी हो जाती है उनके अंदर उस इंजेक्शन का क्या रोल होता है। रही बात जो वेटरनेरियन है उनके बैग में उस तरह के इंजेक्शन या उस तरह के साल्ट हैं वह आपके इंजेक्शन होते हैं, उनमें बैग में ज़रूर रहने चाहिए। उन इंजेक्शनों का क्या काम होता है, कौन सी डिजीज़ के अंदर प्रयोग किया जाता है, कितनी डोज होती है, प्रेग्नेंट पशु या दूध और पशुओं के लिए सेफ है या नहीं, यानी पूरी जानकारी बड़े पशुओं में लगाना सही है, छोटे पशुओं में लगाना सही है, यानी डिटेल से आपको इस वीडियो के अंदर आपको हर इंजेक्शन के बारे में जो Best injection आते हैं, Analgesic, Antipyretic, Anti-inflammatory, उनके बारे में डिटेल से बता दिया जाएगा। वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन स्किप करके मैं देखना, पूरा देखना। जो जितने भी अभी नए जुड़े हैं तो पहले आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस चैनल पर सही जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। रही बात जो इंजेक्शन कौन से आते हैं, उन इंजेक्शन के आपको लाइव दिखाऊंगा कि इस तरह के साल्ट के इंजेक्शन आते हैं, जो कि वेटरनरी के अंदर इन इंजेक्शनों का प्रयोग बहुत ही ज़्यादा मात्रा में किया जाता है। और रही बात कौन सी बीमारी में पशुओं के लिए सेफ रहते हैं, तो कौन से इंजेक्शन आते हैं वह मैं आपको मेरी टेबल पर लेकर के चलता हूँ। जो आपको मेरी टेबल के ऊपर जो इंजेक्शन दिख रहे हैं, इन इंजेक्शनों का प्रयोग जो Analgesic, Antipyretic, Anti-inflammatory Best Veterinary injection होते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको जो इंजेक्शन दिखाना चाहता हूँ वह इंजेक्शन है जो लगभग जो वेटरनेरियन हैं या पशुपालक हैं उस इंजेक्शन के बारे में जानते भी हैं। जिस तरह से इंजेक्शन है मेलोक्सिकेम इंजेक्शन, ओनली मेलोक्सिकेम इंजेक्शन, जिस प्रकार से इंटास का आता है जिसमें का नाम है मिलोनेक्स, तो ये इंजेक्शन है। ये इंजेक्शन कहीं ये सिर्फ यदि आपके पशु में जैसे सूजन है, स्वेलिंग है, वहाँ पर ये इंजेक्शन काम करता है। यदि नॉर्मल स्थिति में यदि पशु में प्रयोग करना है तो मिलोक्सिकेम साल्ट का प्रयोग कर सकते हैं। या कई बार इस तरह की जो बीमारियाँ हैं वहाँ पर आप उनका पता नहीं लगा पाते हैं कि क्या कौन सा इंजेक्शन लगाएं, सूजन भी इतनी नहीं है, ज़्यादा इफेक्ट भी, टेम्परेचर भी नहीं है, तो उस स्थिति में वहाँ पर जो ये इंजेक्शन है मिलोनेक्स यानी मिलोक्सिकेम इंजेक्शन लगाया जाता है। रही बात इस इंजेक्शन की डोज, लार्ज एनिमल्स में 20 एम एल, लार्ज एनिमल्स का मतलब बता रहा हूँ मैं 400 के जी से ज़्यादा है, और मीडियम साइज़ के हैं 200 से 400 के जी के बीच में, और उससे छोटे हैं तो कम। यानी लार्ज एनिमल्स हैं उनमें 20 एम एल इंट्रामस्कुलर, इंट्रावेनस सबका तीनों रूट से लगता है। मीडियम में आप इसको 10 एम एल और उससे छोटे हैं तो आप 3 से 5 एम एल का प्रयोग करवाया जाता है। इसी तरह से जो इंजेक्शन आता है इस तरह का ये इंजेक्शन आता है जो आपको दिख रहा है, कंपनी कोई हो साल्ट यही होना चाहिए। इसी के साथ साथ दूसरा इंजेक्शन है जो मेलोक्सिकेम एंड पैरासीटामोल जो आता है मिलोनेक्स प्लस, जो इंजेक्शन आता है जिस प्रकार से इंटास का है मिलोनेक्स प्लस। ये इंजेक्शन क्या करता है कि दर्द है, सूजन है, बुखार हो गई है, टेम्परेचर बढ़ गया है, उस स्थिति में इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट पशुओं में देखने को मिलता है।
तो ये इंजेक्शन भी दर्द सूजन बुखार के तौर पर किया जाता है। रही बात आज की वीडियो में आपको मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ, यदि आपको इन इंजेक्शन के बारे में, हर इंजेक्शन के बारे में पूरी जानकारी लेनी है तो अपना चैनल इसी पर प्लेलिस्ट बनी हुई है वेट इंजेक्शन में, वहाँ पर जाकर के पूरी डिटेल से हर इंजेक्शन के बारे में आठ आठ दस दस मिनट की वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं। तो ये इंजेक्शन भी प्रयोग किया जाता है। रही बात जो मिलोनेक्स प्लस है और मिलो मिलोनेक्स है, ये दोनों इंजेक्शन जो प्रेग्नेंट पशु हैं उनके लिए भी लगाए जाते हैं। डोज दोनों की सेम टू सेम है। जो डोज जो बड़े इंजेक्शन है इनकी सभी इंजेक्शनों की डोज सेम है। तो ये इंजेक्शन भी उन पशुओं में जिस तरह से ये इस तरह का ये इंजेक्शन आता है। रही बात इस इंजेक्शन को सिर्फ और सिर्फ आप इंट्रामस्कुलरी लगा सकते हैं, क्योंकि इसके अंतर्गत पैरासीटामोल मिला हुआ आता है। तो ये सिर्फ और सिर्फ इंजेक्शन मांस में लगाया जाता है। हालांकि ये दोनों इंजेक्शन जो प्रेग्नेंट पशु हैं उनमें भी आप इनका प्रयोग कर सकते हैं। इसी के साथ साथ तीसरा इंजेक्शन जो वेटरनरी का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है वह प्रयोग किया जाता है निमोस्लाइड इंजेक्शन, या जिसके अंदर निमोस्लाइड एंड पैरासीटामोल, जिस तरह से इस तरह का है फेविनिल। तो इस इंजेक्शन का बहुत ही अच्छा रोल है निमोस्लाइड का। यदि जहाँ पर यदि पशुओं की दर्द सूजन नहीं जा रही है, बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ गई है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर यदि पशुओं का बढ़ चुका है, पशु को सांस लेने में दिक्कत है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यदि पशु में हो चुका है, तो वहाँ पर आप निमोस्लाइड एंड पैरासीटामोल का प्रयोग करवा सकते हैं। ये सभी के सभी इंजेक्शन यदि आपके पास वेटरनेरियन है उनके द्वारा लगाने हैं। ये सिर्फ और सिर्फ आपको नॉलेज के लिए बताए जा रहे हैं कि इस तरह के इंजेक्शन है जो वेटरनेरियन देख रहे हैं उनके लिए। तो निमोस्लाइड एंड पैरासीटामोल इंजेक्शन ये सिर्फ और सिर्फ इंजेक्शन इंट्रामस्कुलर लगता है। इसकी भी डोज जो लार्ज एनिमल्स हैं 20 एम एल, मीडियम में 10 एम एल, उनसे छोटे 2 से 3 एम एल। बट इस इंजेक्शन का प्रयोग निमोस्लाइड जो साल्ट आता है तो इस इंजेक्शन का प्रयोग जो प्रेग्नेंट पशु हैं उनमें आप इस इंजेक्शन का प्रयोग न करवाएं, इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, जो कि इस तरह का ये इंजेक्शन आता है। रही बात इस इंजेक्शन का प्रयोग यदि पशु में जिस प्रकार से हीट स्ट्रेस में आ जाता है तो उस स्थिति में भी इसका प्रयोग किया जाता है। यदि पशु में टेम्परेचर 105, 106 डिग्री फ़ारेनहाइट तक चला जाता है तो भी उसको कंट्रोल करने के तौर पर भी निमोस्लाइड एंड पैरासीटामोल का रिजल्ट उनसे बेटर देखने को मिलता है। इसी के तौर पर इंजेक्शन है जिस प्रकार से आर्टिजोन एस, जिसके अंदर साल्ट है phenyl butazone and sodium salicylate. ये इंजेक्शन भी जैसे यदि आपने देखा होगा कि पशु में जोड़ों में दर्द है, सूजन है, लड़ लड़खड़ा करके चल रहे हैं, उन पशुओं में इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। कहने का मतलब है कि यदि जो पशु लंगड़ा करके चल रहा है, उड़ने बैठने में दिक्कत है, जोड़ों में दर्द है, तो आप इस इंजेक्शन का प्रयोग करवा सकते हैं। रही बात ये इंजेक्शन जो मैंने बताया इस तरह की डिजीज़ में गाय, भैंस, भेड़, बकरी में प्रयोग कर सकते हैं। इसकी डोज होती है जो लार्ज एनिमल्स 10 से 20 एम एल, ओनली ऑन इंट्रामस्कुलर ये इंजेक्शन लगता है स्मॉल एनिमल्स में पाँच से दस M L only on intramuscular. रही बात ये इंजेक्शन पशुओं के लिए, प्रेग्नेंट पशु हैं उनके लिए भी ये सेफ रहता है। इस इंजेक्शन की लगातार यदि आप दो से तीन दिन भी पशु में प्रयोग करवा सकते हैं, जिस तरह से यदि पशु में दिक्कत हो जाती है तो आर्टिजोन एस इंजेक्शन का भी प्रयोग इस तरह के रोगों के अंदर किया जाता है। हालांकि ये बेस्ट दर्द सूजन बुखार का इंजेक्शन आता है, जो इस तरह का ये इंजेक्शन आता है जो आपको दिख रहा है। देखो आपको जो best analgesic anti inflammatory injection बताया जा रहा है, आपको पूरी डिटेल से नहीं बताया जा रहा। हर इंजेक्शन के बारे में यदि मैं डिटेल से बताऊंगा तो डेढ़ से दो घंटे की वीडियो हो सकती है। मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ कि डिटेल से जाना है तो आप वेट इंजेक्शन की प्ले लिस्ट बनी हुई है इसी चैनल की, तो वहाँ पर आप हर इंजेक्शन के बारे में जा कर के देख सकते हैं। इसी तरह से इंजेक्शन आता है वेटाल्जिन, वेटाल्जिन इंजेक्शन जिसके अंदर साल्टोएनाल्जिन, इस इंजेक्शन का भी प्रयोग जिस प्रकार से दर्द सूजन बुखार में किया जाता है। रही बात इस इंजेक्शन का प्रयोग जैसे यदि आपके पशु में गर्मियों में हीट स्ट्रेस में आ जाता है, तनाव में आ जाता है, बहुत ही ज़्यादा यदि पशुओं का टेम्परेचर बढ़ जाता है तो उस स्थिति में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इस इंजेक्शन की भी डोज लार्ज एनिमल्स हैं, बड़े पशु हैं, उनके अंदर 20 से 30 एम एल इंट्रामस्कुलर और इंट्रावेनस भी ये इंजेक्शन लगाया जाता है। रही बात ये इंजेक्शन जिस तरह की यदि बीमारियां हैं उसी के अनुरूप ये एक से दो या दो से तीन दिन तक इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है, जो बहुत ही बेस्ट Analgesic injection आता है दर्द सूजन बुखार के लिए। इसी तरह से इंजेक्शन आता है मेग्लूडाइन, ये भी इंजेक्शन FlunixinMeglumine साल्ट का यदि पशु में दर्द सूजन के लिए प्रयोग किया जाता है। ये इंजेक्शन इसी तरह से रोगों में काम करता है। रही बात ये इंजेक्शन सभी पशुओं के लिए बहुत ही ज़्यादा सेफ रहता है, जो इस तरह का ये वाइल आती है। ये इंजेक्शन आप छोटे से बड़े पशु से गाय, भैंस, भेड़, बकरी, डॉग सभी में इसका इंट्रामस्कुलर इंट्रावेनस आप प्रयोग करवा सकते हैं। इस इंजेक्शन की डोज एक एम एल पर चालीस के जी या आप बीस के जी भी है तो भी आप इसे एक एम एल तक प्रयोग करवा सकते हैं। रही बात ये इंजेक्शन भी लगातार दो से तीन दिन जिस तरह से पशु में मेस्टाइटिस, थनैला रोग या अदर यदि पशु में है, यानी बड़ी बड़ी बीमारियों के अंदर इस इंजेक्शन का प्रयोग करवाया जाता है, जो कि सबसे ज़्यादा सेफ आता है। इसी तरह से इंजेक्शन आता है एक प्रोटीरोय, ये इंजेक्शन भी अब बहुत ज़्यादा चलन में यार, nimesulide, dimethyl sulphoxide and paracetamol, ये इंजेक्शन भी जो इसकी डोज एक एम एल पर पचास के जी बॉडी वेट। ये इंजेक्शन लेकिन प्रेग्नेंट पशु हैं उनको नहीं लगाया जाता। ये भी दर्द सूजन है वहाँ पर अच्छा रिजल्ट इसका मिलता है, जो इस तरह का ये इंजेक्शन आता है। हालांकि इस इंजेक्शन के बारे में विजेंद्र वेट केयर है वहाँ पर इसकी वीडियो बनी हुई है। इसी तरह से सबसे अच्छा जो एक इंजेक्शन आता है जो पशुओं में दर्द सूजन बुखार के साल्ट के तौर पर, वह इंजेक्शन है जो आपको दिख रहा है कारपेट जिस तरह से कारपेट इंजेक्शन आता है कार्प्रोफेन साल्ट का, इस इंजेक्शन की डोज होती है जो लार्ज एनिमल्स हैं एक एम एल पर पैंतीस सेंटी। रही बात इस इंजेक्शन के बारे में भी आपको अलग से डिटेल से बता दिया जाएगा। ये इंजेक्शन बहुत ही अच्छा इंजेक्शन है। यदि Pashuon mein Dard, सूजन, बुखार या मेस्टाइटिस रोग हैं वहाँ पर बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। महंगा जरूर आता है लेकिन इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। ये इंजेक्शन भी इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस लगाया जाता है। हर जो पशु हैं उनमें अलग अलग डोज इसकी लगती है। तो ये जितने जो मैंने आपको इंजेक्शन बताए हैं ये सभी के सभी जो इंजेक्शन है जो इस तरह का ये इंजेक्शन आता है, ये सभी के सभी इंजेक्शन है। ये injection analgesic, antipyretic, anti inflammatory है, Best Veterinary injection है। रही बात जो ये इंजेक्शन है ये आप अपने नज़दीक जो वेटरनरी है उनकी देखरेख में ही आपको ये लगवाने हैं। इसी तरह से आपको बेस्ट यदि और कोई इंजेक्शन जो वेटरनरी के अंदर आते हैं बेस्ट कैटेगरी के, वो भी मैं आपको इस चैनल पर जिस प्रकार से कीटोप्रोफेन इंजेक्शन आता है वो भी दर्द सूजन के तौर पर आता है। बहुत इस तरह के साल्ट हैं जो दर्द सूजन बुखार के आते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो वेटरनरियन है आप यदि बैग में रखना चाहते हैं तो एक तो आपके पास Melonex injection, एक निमोस्लाइड साल्ट का इंजेक्शन, ये दो इंजेक्शन तो एनी टाइम बैग में रहने चाहिए। और इमरजेंसी के तौर पर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, ठीक नहीं हो रहे हैं तो मेग्लूडाइन और कारपेट का प्रयोग पशुओं में ज़रूर करवाना चाहिए। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक वेटरनरी है उनके साथ शेयर करें। इस तरह वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।